हाँ जी दोस्तों, गुड इवनिंग, कैसे हो? नो डाउट एग्ज़ाम की तैयारी चल रही है और अभी तक आप ये डिसाइड नहीं कर पाए हो कि आपको जुलाई में पेपर देना है या नवंबर। खैर, जिन बच्चों का जुलाई में पेपर देना है, बहुत सारे बच्चों का डाउट्स या ये समझ लीजिए मांगा जा रहा था, डिमांड बहुत ज़्यादा थी किस बात की कि सर हमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दे दीजिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का मतलब ऐसे क्वेश्चंस प्रैक्टिस मैनुअल के जिसमें सारे क्वेश्चन, सारे कॉन्सेप्ट्स कवर हो जाए। पिछले बार दिया था पर वो थोड़ा सा, हालाँकि उसी प्रैक्टिस मैनुअल से था, पर वो डिलीट हो गया। तो मैंने अभी आज नए क्वेश्चन, सेलेक्टेड क्वेश्चन निकाले और ऐसे क्वेश्चन, याद रखना इंपॉर्टेंट नहीं, ऐसे क्वेश्चंस जिसमें सारे कॉन्सेप्ट्स कवर हो जाए, न्यू सिलेबस के लिए भी और ओल्ड सिलेबस के लिए भी। और उसका पीडीएफ डिस्क्रिप्शन की लिस्ट में, डिस्क्रिप्शन में मैंने दे रखा है, ओल्ड सिलेबस का भी और न्यू सिलेबस का भी, दोनों वो इस तरह से दिया हुआ है। ये पीडीएफ मिलेगा आपको। सपोज मैं थोड़ा समझा देता हूं फिर दैट्स इट। जिससे ये कैपिटल बजटिंग है, सर कैपिटल बजटिंग तो न्यू सिलेबस में है ही नहीं है। जी हाँ, पर ओल्ड सिलेबस में तो है, तो मैंने यहाँ लिख दिया कि ये रेलिवेंट नहीं है न्यू सिलेबस के लिए, ठीक है। तो कैपिटल बजटिंग में जैसे बेसिक्स हो गया, रिप्लेसमेंट डिसीजन हो गया, तो यहां लिखा कि total number of question practice manual में टोटल रिप्लेसमेंट डिसीजन के कितने हैं, और उसमें से मैंने तीन क्वेश्चन निकाल रखे जिसमें सारे कॉन्सेप्ट्स कवर हो जाएंगे। आप चाहो तो सारे के सारे क्वेश्चंस भी कर सकते हो, आपकी मर्जी। बस इसी तरह से आपको देखना है, ऐसे आपको लीजिंग मिलेगा, डिविडेंड मिलेगा। अब देखो बेटे, इंडियन कैपिटल मार्केट जिसको हम डेरिवेटिव बोलते हैं या फिर इसमें इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट भी है, तो ये दोनों के लिए ही रेलिवेंट है, चाहे आपका ओल्ड सिलेबस हो चाहे न्यू सिलेबस। टोटल कितने क्वेश्चन है, जैसे बाइनोमियल, बाइनोमियल के तीन क्वेश्चन है। अब तीन में से यार मैंने सोचा कोई भी एक ऐसा क्वेश्चन निकाल लेता हूं जिसमें सब कुछ कवर हो जाता है। पहले दो, ये तीनों की तीनों में जो कॉन्सेप्ट लगे सबके सब एक ही क्वेश्चन में क्यों ना कवर हो जाए। और मैंने कौन सा क्वेश्चन निकाला, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी। पर फिर भी जिन बच्चों को ऐसा लग रहा कि यार नहीं हमें प्रैक्टिस चाहिए, तो आप तीनों ही कर लीजिए, ठीक है। तो इस तरह से सारे चैप्टर्स का मैंने बता रखा है, सारे चैप्टर्स का सिक्योरिटी एनालिसिस, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, और जो रेलिवेंट है वो आप देख लोगे डिस्क्रिप्शन में। मैं आपका टाइम नहीं खराब करना चाहता। सर तो क्या पीएम से ही पूरा आता है? बेटे मैं ये नहीं कह सकता, हाँ, लेकिन पीएम से इतना तो आता है, साठ नंबर सिक्सटी परसेंट से ऊपर आ जाता है पीएम से।
अब वो आपकी किस्मत पर डिपेंड करता है। हालांकि मेरे बुक में जो क्वेश्चंस है, जैसे फॉरेक्स, तो फॉरेक्स में मेरी बुक में जो क्वेश्चन मिलेगी वो डेढ़ सौ से ऊपर क्वेश्चन मिल जाएगी। तो बुक की बात छोड़ दो, ये पीएम सभी के लिए है, जो सिर्फ पीएम से तैयारी करते हैं उन लोगों के लिए मैंने ये निकाल रखा है, ठीक है। इसके अलावा अब एक काम है, क्योंकि मैं भी फ्री हूँ, तो अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट है, आपको ऐसा लग रहा है कि यार ये क्लासेस हमको रिकॉर्डेड क्लासेस मिल जाती या यूट्यूब में रिकॉर्ड कर देना चाहिए, तो मैं वो क्वेश्चन रिकॉर्ड कर दूंगा। मुझे ऐसा लगेगा कि वाकई यार वो क्वेश्चन मुश्किल है, तो प्लीज़ आप कमेंट्स में लिख दीजिएगा, ठीक है। तो भाई बहुत बहुत बच्चों का कॉल आ रहा था कि सर हमें वो पीडीएफ चाहिए, पीडीएफ चाहिए। ये पीडीएफ है, डिस्क्रिप्शन में जाइए और प्लीज़ आप फटाफट से, अ, उसको डाउनलोड कर लीजिए, आप कॉपी पेस्ट कर लीजिए, नहीं तो फिर, फिर वहाँ डिलीट हो जाएगा तो दिक्कत में पड़ जाओ। Thank you, all the best.